चाहे बड़े साइज का बेडरूम हो या फिर हॉल हो, दोनों के लिए ही 50 इंच की टीवी एक आइडियल साइज की टीवी होती है। ऐसे में अगर आप भी अपने लिए एक बेस्ट 50 इंच की टीवी खरीदना चाहते हैं तो आज का ये जो वीडियो है वो केवल और केवल आप ही के लिए है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा top 5 best 50 inch TV in India 2024 के बारे में, वो भी प्रॉज एंड कॉन्स के साथ में। टीवी इंच के साइज में आती है, जैसे कि 32 इंच, 43 इंच, 50 इंच, 55 इंच और 65 इंच। ऐसे में आपको अपने लिए कितने इंच की टीवी खरीदना चाहिए ये टोटली डिपेंड करता है कि जहां पर भी आप टीवी को इंस्टॉल कराएंगे वहां से टीवी देखने का डिस्टेंस कितना है। वीडियो की स्क्रीन पर मैंने आपको एक इन्फॉर्मेशन दी है जहां पर आपके सिटिंग डिस्टेंस के हिसाब से एक्चुअल टीवी के इंच की साइज भी दी है, तो आप इस वीडियो को पॉज करें और अपने लिए एक सही साइज की टीवी को चूज करें। टीवी खरीदने से पहले दोस्तों आपको ये जरूर देख लेना चाहिए कि जो टीवी आप खरीद रहे हैं उसमें आपको ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा मिल रहा है। बेसिकली टीवीज़ में आपको दो टाइप के ऑपरेटिंग सिस्टम की ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें सबसे पहले स्मार्ट टीवीज़ आती है और स्मार्ट टीवीज़ में आपको सैमसंग और एलजी के टीवी के ऑप्शन मिल जाता है। इन टीवीज़ में आपको इनके खुद के ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेंगे। सैमसंग में टाइजन ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ किया जाता है, जबकि एलजी में web OS operating system use किया जाता है। इन ऑपरेटिंग सिस्टम के अपने प्ले स्टोर होता है और इनमें जो भी एप्लीकेशन अवेलेबल होती है जो कि लिमिटेड क्वांटिटी में होती है और केवल आप उन्हें ही यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि जितनी भी रेगुलर ओटीटी ऐप्स हैं जैसे कि Jio cinema, Netflix, Amazon Prime और डिज्नी हॉटस्टार, आपको उनका एक्सेस भी मिल जाता है। वहीं दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम आता है एंड्रॉयड टीवी और गूगल टीवी। ये दोनों ही ऑपरेटिंग सिस्टम गूगल के ऑपरेटिंग सिस्टम है। एंड्रॉयड टीवी एक ओल्ड ऑपरेटिंग सिस्टम था, उसमें जो भी खामियां थी उसे दूर करने के लिए ही गूगल ने latest Google TV operating system market में इंट्रोड्यूस किया। इन दोनों ही ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको गूगल प्ले स्टोर मिलता है और गूगल प्ले स्टोर में दोस्तों आप सभी को पता है कि एप्लीकेशंस आपको ज़्यादा मिल जाती है और उन्हें आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। साथ ही आपको सारी रेगुलर ओटीटी ऐप्स का सपोर्ट भी मिल जाता है। इन दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में जानने के बाद में आखिर आपको अपने लिए कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम की टीवी खरीदना चाहिए, तो दोस्तों ये टोटली डिपेंड करता है आपके यूसेज के ऊपर। अगर आप ओटीटी ऐप्स के कंटेंट को एंजॉय करते हैं या फिर सेटअप बॉक्स के साथ टीवी देखना चाहते हैं जो कि गेमिंग पर्पस के हिसाब से भी काफ़ी बढ़िया आपको ऑप्शन प्रोवाइड करे, तो ऐसे में स्मार्ट टीवी जिसमें आपको एलजी और सैमसंग की टीवी का ऑप्शन मिल जाता है, ये टीवी आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन बन जाती है। लेकिन अगर आपको मल्टीटास्किंग के हिसाब से टीवी चाहिए, चाहे आप सेटअप बॉक्स के साथ टीवी देखें, ओटीटी ऐप्स के कंटेंट को एंजॉय करें या फिर गेमिंग पर्पस के हिसाब से टीवी चाहिए, तो इस कंडीशन में दोस्तों आपके लिए एंड्रॉयड टीवी और गूगल टीवी एक बेस्ट ऑप्शन बन जाती है। और गूगल टीवी और एंड्रॉयड टीवी में से भी आपको गूगल टीवी अपने लिए कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि गूगल टीवी दोस्तों एक लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम वाली टीवी है। इस वीडियो में जो मैं आपको टॉप फाइव बेस्ट टीवीज बताऊंगा उनमें हमने TCL, Acer, Xiaomi, Toshiba और सोनी की 50 इंच टीवीज को कंसिडर किया है। इन पांचों ही टीवीज में आपको गूगल टीवी ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा जो कि गूगल का एक लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है और ये ऑपरेटिंग सिस्टम क्रोम ओएस पर रन होता है और एक्सेस करने में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। वहीं इन सभी टीवीज़ में आपको 4K Ultra HD यहाँ पर रेजोल्यूशन मिल जाता है, 60 हर्ट्ज़ का आपको रिफ्रेश रेट मिलता है और अच्छी बात यह है कि अगर आप 178 डिग्री एंगल से भी अगर इन सभी टीवीज़ को वॉच करेंगे तो आपको एक अच्छी वीडियो क्वालिटी का एक्सपीरियंस होगा। वहीं रिमोट कंट्रोल के अंदर आपको इन सभी टीवीज़ में वॉइस कमांड का फीचर मिल जाता है, साथ ही आपको ओटीटी ऐप्स की हॉट कीज भी मिल जाती है, जिससे कि आप ओटीटी ऐप्स को काफ़ी क्विकली एक्सेस कर सकते हैं। बेस्ट 5 50 इंच टीवीज़ में नंबर फाइव पर है टीसीएल की ओर से आने वाली ये 50 इंच की LED पैनल टीवी, जिसमें आपको दो जीबी रैम और सोलह जीबी इंटरनल स्टोरेज मिलेगी। वहीं कनेक्टिविटी पोर्ट में आपको तीन एचडीएमआई और एक यूएसबी पोर्ट मिल जाता है, साथ ही आपको ब्लूटूथ, गेमिंग कंसोल और डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट भी मिलता है। साउंड ऑडियो क्वालिटी में आपको 24 वॉट आउटपुट स्पीकर मिलता है, जो कि डॉल्बी ऑडियो को सपोर्ट करता है। टीसीएल की इस टीवी में आपको 4K HDR LED panel मिलता है, वो भी Metallic Bezel-Less डिजाइन के साथ में, यानी कि दोस्तों जो टीवी की बेजल है वो मेटल की बनी हुई है और वो काफ़ी छोटी और नेरो होने की वजह से इस टीवी का लुक्स आपको काफ़ी प्रीमियम मिल जाता है। इस टीवी में आपको डायनामिक कलर इनहेंसमेंट और HDR10 content का सपोर्ट मिलेगा, यानी कि दोस्तों वीडियो क्वालिटी इस टीवी में आपको काफ़ी कमाल की मिल जाएगी। साथ ही आपको AIPQ processor मिल जाता है, जिससे कि टीवी का परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। टीसीएल की ओर से इस प्रोडक्ट पर आपको दो साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिल जाती है। इस टीवी के प्रॉज एंड कॉन्स की बात करें तो दोस्तों कमी केवल इतनी है कि इस टीवी में आपको यूएसबी पोर्ट केवल यहाँ पर एक ही मिल रहा है। अगर दो मिलते तो ये टीवी दोस्तों और भी कंप्लीट पैकेज होती। वहीं बिल्ड क्वालिटी की अगर बात करें तो कंपेयर टू अदर ब्रांड के सेगमेंट की टीवी के मुकाबले आपको बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी हल्की मिलती है। वहीं अगर मैं फ़ायदों की बात करूं तो वीडियो क्वालिटी आपको इस टीवी की काफ़ी बढ़िया मिल जाएगी। ये एक बजट फ्रेंडली टीवी है और टीसीएल की टीवी है, जिससे कि दोस्तों आपको आफ्टर सेल सर्विसेज भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। अगर आप इस टीवी को अपने लिए खरीदना चाहता है तो फिलहाल ये टीवी कॉस्ट करती है इकतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, जिसकी बेस्ट Buy Link दी है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बेस्ट 550 इंच टीवीज में नंबर फोर पर है एसर की ओर से आने वाली ये 50 इंच की LED पैनल टीवी, जिसमें आपको तीन HDMI और दो यूएसबी पोर्ट मिलेंगे, साथ ही ब्लूटूथ, गेमिंग कंसोल और डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट भी मिल जाएगा। इस टीवी में आपको दो जीबी रैम और सोलह जीबी की इंटरनल स्टोरेज मिलेगी। वहीं साउंड ऑडियो क्वालिटी में आपको 36 watt output high fidelity speakers मिलता है, जो कि डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करता है, जिससे कि आपको एक अच्छी साउंड क्वालिटी मिल जाती है। साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर फाइव साउंड मोड्स भी मिलेंगे। एसर की इस टीवी में आपको फ्रेमलेस डिजाइन यहाँ पर एलईडी पैनल मिलता है, यानी कि एलईडी पैनल पर जो बेजल दी गई है वो काफी छोटी और नेरो दी गई है, जिससे कि टीवी का लुक्स आपको काफी प्रीमियम ही मिलेगा। और ये जो एलईडी पैनल मिल रहा है वो 1.07 बिलियन कलर को सपोर्ट करता है, जिससे कि आपको वीडियो क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। साथ ही आपको HDR10 और एच एल जी कॉन्टेंट का सपोर्ट भी मिलता है। इसके अलावा आपको इंटेलिजेंट फ्रेम स्टेबलाइजेशन इंजन यहाँ पर मिलेगा, जिससे कि टीवी का परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी बढ़िया ही मिलेगा। एसर की ओर से इस प्रोडक्ट पर आपको एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिल जाती है। दोस्तों इस टीवी के प्रॉज एंड कॉन्स की बात करें तो कमी केवल इतनी है कि दोस्तों आपको ब्रांड की ओर से एक साल की ही वारंटी ऑफर की जा रही है, जबकि इस बजट सेगमेंट में जो टीवीज आती हैं उनमें आपको ब्रांड कम से कम दो साल की वारंटी तो ऑफर करता ही है। लेकिन दोस्तों अगर मैं फ़ायदों की बात करूं तो ये एक बजट फ्रेंडली टीवी है जिसमें आपको वीडियो क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। चाहे दोस्तों अगर आप टीवी अपने लिए एक अच्छी वीडियो क्वालिटी के लिए खरीद रहे हैं या फिर गेमिंग पर्पज़ के हिसाब से, तो ऐसे में दोस्तों एसर की ये टीवी बिल्कुल भी आपको निराश नहीं करती है। और दोस्तों अगर आप इस टीवी को अपने लिए खरीदना चाहते हैं तो फिलहाल ये टीवी कॉस्ट करती है उनतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपए। बेस्ट फाइव फिफ्टी टीवीज में नंबर थ्री पर है Xiaomi की ओर से आने वाली ये 4K LED panel TV, जिसमें आपको दो जीबी रैम और सोलह जीबी इंटरनल स्टोरेज मिलेगी। वहीं इस टीवी में कनेक्टिविटी पोर्ट में आपको तीन एचडीएमआई और दो यूएसबी पोर्ट मिल जाता है। साथ ही ब्लूटूथ, गेमिंग कंसोल और डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट भी मिलता है। और साउंड ऑडियो क्वालिटी में आपको थर्टी वॉट आउटपुट यहाँ पर स्पीकर्स मिलेंगे, जो कि डॉल्बी ऑडियो को सपोर्ट करता है, डी टी एस एक्स और D T S virtual X को सपोर्ट करता है, जिससे कि आपको एक अच्छी साउंड क्वालिटी मिल जाती है। Xiaomi की इस टीवी में आपको 4K HDR LED panel मिलता है, वो भी प्रीमियम मेटल बेजललेस डिजाइन के साथ में, यानी कि टीवी की जो बेजल है वो मेटल की बनी हुई है और लुक्स में आपको काफी स्टाइलिश मिल जाती है। इस टीवी में आपको डॉल्बी विजन, HDR10, HLG और विविध पिक्चर इंजन मिलता है, जिससे कि दोस्तों टीवी की जो वीडियो क्वालिटी है वो आपको काफ़ी प्रीमियम मिल जाती है। Xiaomi की ओर से इस प्रोडक्ट पर आपको एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलेगी, वहीं एक साल की एडिशनल वारंटी आपको पैनल पर और मिल जाती है। दोस्तों इस टीवी के अगर हम प्रॉज एंड कॉन्स की बात करें तो कमी केवल इतनी है कि दोस्तों बिल्ड क्वालिटी अगर Xiaomi इस टीवी की और इंप्रूव करे तो दोस्तों ऐसे में ये टीवी दोस्तों और भी बढ़िया आपको देखने को मिला है। लेकिन दोस्तों फायदे काफ़ी सारे हैं। इस टीवी की वीडियो क्वालिटी आपको काफ़ी प्रीमियम मिल जाती है और आपको यहाँ पर बिजल भी मेटलिक यहाँ पर मिल रही है, जिससे कि टीवी जो है वो लुक्स में भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। साथ ही आपको HDR10 और HLG content का सपोर्ट भी मिल जाता है। इसके अलावा आपको साउंड क्वालिटी भी इस टीवी में काफ़ी बढ़िया मिलती है। अगर आप इस टीवी को अपने लिए खरीदना चाहते हैं तो फिलहाल ये टीवी कॉस्ट करते हैं तैंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपए, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बेस्ट फाइव फिफ्टी इंच टीवीज में नंबर टू पर है तोशिबा की ओर से आने वाली ये 50 इंच की एलईडी पैनल टीवी, जिसमें आपको तीन HDMI और दो यूएसबी पोर्ट मिलेंगे। साथ ही ब्लूटूथ, गेमिंग कंसोल और डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट भी मिल जाता है। इस टीवी में आपको 24 वॉट आउटपुट स्पीकर मिलता है, जो कि डॉल्बी डिजिटल और डॉल्बी ऑडियो को सपोर्ट करता है, जिससे कि आपको एक अच्छी साउंड क्वालिटी इस टीवी से मिल जाती है। इस टीवी में आपको दो जीबी रैम और सोलह जीबी इंटरनल स्टोरेज मिलती है। तोशिबा की इस टीवी में आपको 4K AI upscaling LED panel मिलता है, जिसमें दोस्तों वीडियो क्वालिटी आपको काफी बढ़िया मिलेगी। साथ ही आपको डॉल्बी विजन, HDR10 और HLG content का सपोर्ट भी मिल जाएगा। कुल मिला के दोस्तों वीडियो क्वालिटी इस टीवी में आपको काफी प्रीमियम लेवल की मिलेगी। इसके अलावा आपको यहाँ पर एक्सा इंजन ZR मिलता है, जिससे कि टीवी का परफॉर्मेंस भी आपको काफी अव्वल दर्जे का मिलेगा।
दोस्तों मैं आपको बता दूं कि तोशिबा जो है वो नंबर वन टीवी ब्रांड है जापान का, जिससे कि आप समझ सकते हैं कि इनके जो प्रोडक्ट है खासकर टीवी के मामले में आपको काफ़ी बढ़िया सर्विसेज प्रोवाइड करता है। दोस्तों तोशिबा की ओर से इस टीवी पर आपको दो साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिल जाती है। अगर हम इस टीवी के प्रॉज एंड कॉन्स की बात करें तो वैसे तो दोस्तों इस टीवी में कोई मेजर कॉन नहीं है, फिर भी दोस्तों इंप्रूवमेंट का कोई स्कोप है तो वो ये है कि दोस्तों तोशिबा को अपनी आफ्टर सेल सर्विसेज ज़रूर इंप्रूव करना चाहिए। वहीं दोस्तों अगर मैं फ़ायदों की बात करूं तो ये कंप्लीट पैकेज है जिसमें आपको वीडियो क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिलती है, फीचर्स आपको सारे मिल जाते हैं, कनेक्टिविटी पोर्ट्स भी आपको इस टीवी में सारे मिल जाते हैं। ऐसे में दोस्तों अगर आप इस टीवी को अपने लिए खरीदना चाहते हैं तो फिलहाल इस टीवी की करंट प्राइस है बत्तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। बेस्ट फाइव फिफ्टी टीवीज में नंबर वन पर है सोनी की ओर से आने वाली ये 50 इंच की LED पैनल टीवी। इस टीवी में आपको 16 जीबी इंटरनल स्टोरेज मिलेगी, वहीं कनेक्टिविटी पोर्ट में आपको तीन एचडीएमआई और एक यूएसबी पोर्ट मिलता है। साथ ही ब्लूटूथ, गेमिंग कंसोल और डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट भी मिल जाएगा। इस टीवी में दोस्तों आपको 20 watt output open baffle speakers मिलता है, जिससे कि आपको एक रिमार्केबल साउंड क्वालिटी का एक्सपीरियंस होता है। सोनी की इस टीवी में आपको 4K HDR LED panel मिलता है जो कि लाइव कलर को सपोर्ट करता है, यानी कि दोस्तों जो व्हाइट है वो ओरिजिनल आपको व्हाइट ही दिखेगा और जो ब्लैक है वो ओरिजिनल आपको ब्लैक ही दिखेगा। साथ ही HDR10 और HLG content का सपोर्ट भी मिल जाता है। इस वीडियो में दोस्तों जितनी भी टीवीज मैंने आपको बताई है उन सभी के मुकाबले इस टीवी में दोस्तों वीडियो क्वालिटी आपको टॉप नॉच की ज़रूर मिलेगी। साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर 4K processor X1 मिल जाता है जो कि दोस्तों सोनी की अपनी बनाई हुई खुद की चिप है, जिससे कि टीवी का परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अव्वल दर्जे का मिलेगा। और इस टीवी में आपको मोशन फ्लो XR100 का फीचर भी मिल जाता है, यानी कि गेमिंग पर्पस के हिसाब से भी ये टीवी आपको काफ़ी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस प्रोवाइड करती है। वहीं दोस्तों वारंटी की बात करें तो इस प्रोडक्ट पर आपको एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलेगी। वहीं प्रॉज एंड कॉन्स की अगर मैं बात करूं तो कौन यानी की कमी आपको ये देखने को मिलेगी कि ये प्राइस में थोड़ी सी आपको महंगी मिलती है। वहीं इस टीवी में कनेक्टिविटी पोर्ट में आपको एक ही यूएसबी पोर्ट मिलता है। दोस्तों एक की जगह अगर दो यूएसबी पोर्ट मिलते हैं तो ये टीवी दोस्तों आपको कंप्लीट पैकेज मिलती। लेकिन अगर मैं फ़ायदों की बात करूं तो दोस्तों अगर आप अपने लिए एक ऐसी टीवी खरीदना चाहते हैं जिसमें वीडियो क्वालिटी के मामले में आप बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते और उस टीवी का आपको परफॉर्मेंस भी सालों साल ड्यूरेबल मिले, तो ऐसे में दोस्तों सोनी की ये टीवी आपके लिए बहुत ही बढ़िया चॉइस बन जाती है। और फिलहाल दोस्तों ये टीवी कॉस्ट करती है उनसाठ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इस वीडियो में मैंने आपको इन सभी टीवीज की जो प्राइस बताई है वो वीडियो बनाते समय की प्राइस है। प्राइस हमेशा ऑफर एंड सेल पीरियड के हिसाब से फ्लक्चुएट होती रहती है, इसलिए इन सभी टीवीज की बेस्ट बाइंग लिंक दी है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से इन सभी टीवीज की प्राइस एंड फीचर्स को चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये बता दूं कि इन सभी टीवीज के ऊपर बैंक के क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के ऊपर कैशबैक ऑफर्स भी अवेलेबल हैं, तो आप उन्हें भी अप्लाई करके इन सभी टीवीज को कम प्राइस में आसानी से परचेस कर सकते हैं।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको हमारा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।